जो प्यार कर कहते हैं कि प्यार करते हैं लेकिन प्यार होता नहीं है एक्चुअली में वो बस एक होटल ले जाने का एक ज़रिया या अपने काम जो होता है वो निकालने का एक ज़रिया होता है उन
तो हमने किया नहीं कि दिल टूट गया तो हम तो बचेंगे नहीं।
या फिर लड़कियाँ ही गलत होती हैं।
तो आप फंसते क्यों हो?
आप फंसते क्यों हो?
खुश हो जाता है हर इंसान तो बच्चा बच्चा गली में Valentine Day मनाए।
कहा कि लड़कियाँ वेट करती हैं इस चीज़ का कि सिर्फ इन्हीं वीक्स इन्हीं डेज़ में उनको गिफ्ट्स मिलते हैं।
तो आज के टाइम में इतना कल्चर ऐसा बन गया है कि इंसान
डे रोम से शुरू हुआ था।
वो सुबह गुड मॉर्निंग वाला टेक्स्ट हो, रात को गुड नाइट वाला टेक्स्ट हो। नमस्कार, मैं आपके साथ अनु चतुर्वेदी, लंच पे पंच विशेष कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। वैलेंटाइन एक साजिश है, ये शब्द सुनकर ही दिमाग में कुछ कुछ ख्याल आ रहे होंगे कि वैलेंटाइंस डे पे क्या साजिशें रची जाती है। अब देखो, चाहे वो लवर्स की बात हो, चाहे शादीशुदा लोगों की बात हो, चाहे जो ओल्ड एज जो पीपल होते हैं उनकी बात हो। तो अब यहाँ मेरे साथ मेरे साथी हैं, मैं उनसे इस बारे में कुछ वार्तालाप करूँगी, उनसे जानूँगी पहचानूंगी कि आखिर Valentine Day के बारे में वो क्या समझते हैं। तो पहले मैं आपसे पूछूँगी राधिका जी, ये Valentine Day एक साजिश है, क्यों इसको बोला गया है कि ये साजिश है?
वैलेंटाइंस डे मेरे हिसाब से एक साजिश इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर लोगों को ट्रैप किया जाता है। कुछ लोग ऐसे हैं कि प्यार में अ, प्यार तो होता है लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जो प्यार कर कहते हैं कि प्यार करते हैं लेकिन प्यार होता नहीं है एक्चुअली में वो बस एक होटल ले जाने का एक ज़रिया या अपने काम जो होता है वो निकालने का एक ज़रिया होता है उनका। तो मेरे हिसाब से ये होता है मतलब थ्रू टेडी हो या फिर कुछ भी ऐसे प्यार से इजहार करके उसके बाद अपना कुछ काम निकलवाना। जी।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट लाओ। नहीं मतलब आप टूटे दिल वाली आशिक हैं, इसलिए आप ये कह रही हैं कि एक साजिश है ये।
नहीं नहीं ऐसी
नहीं चलो, नहीं मुझे लग, चलो मैं अपने सिंगल लड़कों से भी पूछ लेती हूँ जिनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, मतलब जिनके पास कोई लड़की नहीं है। भाई Valentine Day उनके लिए क्या ही होगा, सिर्फ एक दिन। वह मुझे ऐसा लगता है सिंगल लड़कों के लिए सिर्फ मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे के अलावा कोई और दिन नहीं होगा। तो मैं मिंकू जी से पहले पूछना चाहूंगी कि वो सिंगल है या मिंगल है और उनके लिए Valentine Day कितना इंपॉर्टेंट है। प्लीज पास किए उनको।
देखिए, मेरे लिए Valentine Day उतना इम्पोर्टेंट नहीं है क्योंकि जब आप किसी से लॉयल हो या किसी से आप प्यार करते हैं तो वो हर दिन, हर पल, हर रोज़ होता है। ऐसा नहीं है कि मैं Valentine Day के दिन ही उसे डेट पे ले गया या उसके साथ बहुत लॉयल हूँ तो उस दिन मैं Valentine Day के दिन मैं उसके साथ ही आ, कहीं घूमने जाऊँ। ये चीज़ ये मेरे इंडिया में ना खासकर वेस्टर्न कल्चर बहुत ज़्यादा आ गई है। लोग ये देख देख कर ना वो एक दूसरे के साथ ना वो कर रहे हैं कि नहीं Valentine Day के दिन ये होना चाहिए। तो ये वेस्टर्न कल्चर ना थोड़ा सा हटना चाहिए इंडिया से खासकर।
चलिए मेरा एक सवाल है संजना जी से कि कई लोग कहते हैं कि भाई हमें तो नहीं पता Valentine Day क्या होता है, कौन सा लड़का है डेढ़ सौ रुपये की टॉफ़ी किस लड़की को देता है वो? आपको मिले कभी डेढ़ सौ रुपये वाली टॉफ़ी? मतलब इनको पसंद है, इनसे पहले पूछेंगे कि इन्हें पसंद है Valentine Day, मनाया कभी इन्होंने?
मैंने आज तक अभी तक नहीं बनाया Valentine Day और ना मुझे पसंद है Valentine Day. और मैं ये सब पूछना चाह रही हूँ आखिर Valentine Day क्यों बनाया जाता है, आपको पता है? चलो इसके बारे में मैं ही आपको बता देती हूँ। ये Valentine Day रोम से शुरू हुआ था। वहाँ से वहाँ एक राजा थे, उनका नाम था क्लाइड करके कुछ था, मुझे याद नहीं है अभी। पर वहाँ पे उनके शासनकाल में प्यार को प्यार से सख्त नफ़रत थी उनको। तो वहाँ ये होता था कि वो अपने सैनिकों से प्यार को लेकर विवाद करते थे। कहते थे कि अगर तुम प्यार में पड़ोगे तो आप अपनी सरकार को नहीं चला पाओगे। तो वो स, मतलब ये कह सकते हैं कि प्यार से वो सख्त खिलाफ थे प्यार के वो। तो वही Valentine Day एक संत थे, उनका नाम Valentine Day था। वो मतलब वो रोम में लव गुरु के नाम से भी जाने जाते थे।
मैं रेनू जी से पूछूँगी कि आपको कितनी बार लवेरिया हुआ है, कितनी बार आपको लवेरिया पकड़ा है और वैलेंटाइन की चपेट में कितनी बार आई है, मैं पूछूँगी इनसे।
देखिए, मैं ये बोलना चाहूँगी कि Valentine Day सेलिब्रेट करना कुछ गलत नहीं है, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि इसकी वजह से हमारी इंडिया में वेस्टर्न कल्चर बहुत ज़्यादा आ गया है। तो अगर देखा जाए कि सिर्फ प्यार का इजहार करना है तो नॉर्मल डेज़ में भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि उसका Valentine Day का ही वेट किया जाए। अब जैसे कि हमारे देश में एट्थ ऑफ मार्च को, आने वाली एट्थ ऑफ मार्च को महाशिवरात्रि है, जिस दिन शिव जी और पार्वती जी का की विवाह हुआ था। तो आप ये कह सकते जी, उनकी भी लव मैरिज हुई थी।
उनकी भी लव मैरिज हुई थी। उनकी भी लव मैरिज हुई थी।
तो अगर आप सिर्फ लव का डे सेलिब्रेट करने की बात कहेंगे तो मैं कहना चाहूँगी कि सिर्फ महाशिवरात्रि ही ऐसा दिन है जो कि लव को कंसीडर करके चल सकता है, आप कह सकते हैं।
बिल्कुल, महाशिवरात्रि एक सबसे बड़ा पर्व माना जाता है प्रेमियों के लिए भी, क्योंकि उस दिन शिवरात्रि है और भगवान शिव और पार्वती माँ का उस दिन मिलन हुआ था, उन्होंने शादी की थी। लेकिन चलिए ये बात तो है, लेकिन अब मैं शिव कुमार जी से भी पूछूँगी कि ये प्यार की चपेट में आए हैं कि नहीं, लेकिन अगर नहीं भी आए, लेकिन ये शादीशुदा हैं या सिंगल हैं, क्या है अभी इनका स्टेटस भी जानूँगी मैं। तो आप बताइए लवेरिया की चपेट में आए?
थैंक यू तनु जी। एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि लवेरिया, अब लवेरिया तो एक एक कॉमन वर्ड है, लेकिन इस लोग, लोगों को ये ज़्यादा उत्सुकता होती है एक दूसरे के बारे में जानने के लिए, है ना? और जैसे आपके भी अंदर है वही चीज़ है, मैं सही बोल रहा हूँ गलत बोल रहा हूँ? तो मुझे लवेरिया कभी नहीं हुआ, क्योंकि मैं ज़्यादातर लवेरिया के झंझट में नहीं रहा, और हुआ तो ऐसा हुआ कि फिर मैं उसी का हो गया।
मैं उसी का हो गया और आज मैं अपनी एक अपनी पत्नी के साथ अच्छा समय बिता रहा हूँ, तो उसी के साथ लवेरिया और प्यार सब उसी के साथ चल रहा है मेरा।
चलिए बहुत अच्छी बात है, ये लॉयल है। मैं देख रही थी ट्विंकल जी बहुत मुस्कुरा रही थी उनकी बात पे कि फिक्स्ड इंसान के साथ है ये। अभी मैं उनसे भी पूछ लेती हूँ कि वो किसके साथ फिक्स्ड है या फिर ठीक है कच्चा पक्का वाला हिसाब किताब चल रहा है कि चलिए डेढ़ सौ रुपये वाली चॉकलेट दे दी, खा के निकल लिए, अब अगला स्लैप डे उस पर अब लड़के भागेंगे आगे आगे, लड़कियाँ उनके पीछे। तब मैं उनसे पूछती हूँ।
Thank you Tanu ji. पहली बात तो मैं Valentine Day में विश्वास नहीं रखती हूँ। प्यार का इजहार करना है जब मन चाहे तब कर दो, ठीक है। दूसरी चीज़, हमारी चौदह तारीख को पुलवामा में अटैक हुआ था। I think आज के बच्चों को, मतलब जो Valentine Day मनाते हैं, उनको पता भी नहीं होगा कि पुलवामा में अटैक हुआ था। उसमें हमारे साठ से ज़्यादा जवान शहीद हो गए थे। शायद आज के बच्चों को ये नॉलेज भी नहीं हुई थी कि पुलवामा अटैक हुआ कहाँ है, ठीक है। दूसरी चीज़, प्यार का इजहार जब तुम्हारा मन चाहे जहाँ करना। और मैडम जी आप बोल रहे हैं एक सौ पचास रुपये की चॉकलेट दे के अगर खुश हो जाता है हर इंसान, तो बच्चा बच्चा गली में Valentine Day मनाए।
बच्चा बच्चा ही कर रहा है, एक सेकंड
नहीं, बच्चा बच्चा कर रहा है पर लेकिन जवान भी तो आजकल Valentine Day मना रहे हैं, बाहर घूम रहे हैं।
नहीं, जो बच्चे कर रहे हैं उनको भी तो निब्बों का टाइटल ही दिया जाता है ना कि वो पाँच रुपए वाली चॉकलेट कर रहे हैं एक दूसरे
निब्बा निब्बी तो फेमस हो रखे हैं, ये क्या बात है।
म- मैं मैं जो है ना एक क्वेश्चन जो है राधिका जी से पूछता हूँ, क्योंकि राधिका जी ने जो शुरुआत में कहा ना कि जो ये Valentine Day नहीं या ये साजिश है, तो लड़की इतनी कमज़ोर लड़कों के चक्कर में कैसे पड़ जाती हैं कि उसको फिर साजिश की शिकार होती हैं?
को।
लव जिहाद भी तो एक,
लड़की बहुत प्यार से अगर उसको आप प्यार करेंगे तो वो तो समझेगी ना सामने वाला इंसान अच्छा है। हाँ, आज की लड़कियाँ इतनी समझदार हो गई कि अपने लिए देखती है कि वो सामने वाला लड़का अच्छा है कि नहीं है, लेकिन पहले के टाइम में इतना वो उसको नहीं पता था कि इतना ट्रैप है या फिर उसकी कोई साजिश है। तो आज के टाइम में इतना कल्चर ऐसा बन गया है कि इंसान जो है वो एक दूसरे में नहीं इन्वॉल्व हो रहा, वो उसके सामने प्यार से अगर कुछ बोल भी रहा है तो उसका मतलब कुछ और निकलता है।
लेकिन राधिका लेकिन
पर राधिका
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, माइक
लेकिन राधिका मेरा सवाल
नहीं नहीं, ठीक है,
सौ में से एक दो
अरे एक मिनट,
ठीक है, नहीं नहीं नहीं, इसमें एक चीज़, इसमें एक चीज़ है, जैसे ना एक लड़कियाँ कहती हैं कॉमन सेंस होता है, गुड टच और बैड टच, तो इससे भी उनको पहले ही परख लेना चाहिए कि जो है इसने गुड टच किया है, बैड टच किया है या साजिश के शिकार नहीं होंगे।
इसमें मैं जवाब दूँगी। लड़कियों को गुड टच और बैड टच के बारे में बहुत अच्छे से पता होता है कौन लड़का किस तरीके से कैसे देख रहा है लड़कियों को। सबसे पहली बात, लड़कियों में एक लोगों के पास सिक्स सेंस होती है हाँ, पर लड़कियों में एक दूसरी सेंस भी होती है, लड़कों की नज़र बता देती है कौन कहाँ देख रहा है और कैसे देख रहा है। तो लड़कियाँ ना उससे दूर इतना भागती हैं कि जो लड़का अगर दिख जाए कि गलत है तो चपेट भी अच्छे से मारती हैं।
एक मेरा सवाल है, एक सेकंड, आप ये बोल रही थी कि चपेट वहाँ बगल में जो लड़के बैठे हैं वो थोड़े सहम से गए हैं कि चपेट मार दी जाएगी
फिर वो साजिश हुई।
क्या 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 एक मिनट एक एक मिनट।
इसके बाद। नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, मैं लड़कियाँ चाहती हैं पूरा ग्रीन फ्लैग नहीं, वो ग्रीन फॉरेस्ट चाहती हैं पूरा। वो सुबह गुड मॉर्निंग वाला टेक्स्ट हो, रात को गुड नाइट वाला टेक्स्ट हो, और थोड़ा अच्छा सा सेंसेबल लड़का हो। अभी वो यहाँ पे सोच रहे हैं कि अगर मैंने देखा तो मुझे चपेट तो पड़ेगी। आप क्या सोच रहे हैं?
मिंकू ऐसा एहसास हुआ आपको? बताना।
नहीं नहीं, मुझे ये लगता है, ये मेरा मानना है कि ये जो साजिश बात आई है, इसमें सबसे ज़्यादा साजिश तो लड़कियाँ करती है है ना? और इसमें नहीं नहीं नहीं, ये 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 मेरा मानना है।
मिंकू जी गलत कह रहे हैं आप। बिल्कुल गलत कह रहे हैं आप।
नहीं नहीं, ये मेरा मानना है कि इसमें सबसे ज़्यादा साजिश लड़कियाँ करती है, क्योंकि वो वो चाहती है कि लड़के मेरे हिसाब से चले, है ना? मैं जो बोलूँ मैनेज करना चाहती है और वो बोलती है कि जो मैं कहूँ वो करो, यहाँ नहीं जाओ, वहाँ नहीं जाओ।
मैनेज करना चाहती हैं।
ये चीज़ तो लड़के भी तो चाहते हैं छोटे कपड़े ना पहनो, ये ना करो, वो ना करो।
तो मेरा मानना है कि इस साजिश में सबसे ज़्यादा लड़के फंसते हैं। और Valentine Day की बात आई है तो लड़कियाँ एक साल तो पूरे वो इंतज़ार करती है कि मेरा इस इसका नाम दिया गया लव डे, है ना? कि सात तारीख से शुरू होती है रोज़ डे से और चॉकलेट डे, टेडी डे, है ना? और लास्ट में और लास्ट में Valentine Day यानी चौदह तारीख को ख़त्म होती है।
गिनती भी आता है पंद्रह पंद्रह भी आता है।
तो इसमें सबसे ज़्यादा तो एक्साइटेड मेरे हिसाब से लड़कियाँ रहती है है ना?
लड़कियाँ रहती हैं।
और सबसे ज़्यादा मेरे हिसाब से जो साजिशें रचती है वो लड़कियाँ रचती है, ठीक है?
हाँ।
राधिका जी इस पर जवाब देंगे आप।
भैया ये तो कर्री कंट्रोवर्सी है इनकी।
आप नहीं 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 नहीं। इनने कहा कि लड़के लड़कियाँ रोकती हैं कि ये नहीं करो वो नहीं करो इधर मत जाओ। लड़के भी तो रोकते हैं ये मत पहनो वो मत पहनो उससे बात मत करो ये मत करो इसके लिए क्या करेंगे?
मैक्सिमम टाइम मैंने मैंने एक वर्ड यूज़ किया मैक्सिमम, है ना?
मैक्सिमम।
मैक्सिमम।
नहीं नहीं लड़के इस सब में ज्यादा करते हैं। आप किसी भी लड़की से पूछे तू बता दो भाई।
हाँ हाँ हाँ। अरे इसका आंसर मैं देना चाहूँगा मैं देना चाहूँगा।
नहीं नहीं पहले लड़की से पूछे लड़के आप बताएँ।
जैसे कि मिंकू जी ने अभी कहा कि लड़कियाँ फंसाती हैं लड़कों को या फिर लड़कियाँ ही गलत होती हैं।
तो आप फंसते क्यों हो?
आप फंसते क्यों हो? सबसे पहली बात। एंड सेकंड बात ये कि जो ये जो Valentine Day का ये प्रचलन हुआ है हमारे देश में, ज़रूरी नहीं है अगर कोई भी लड़का महाशिवरात्रि वाले दिन प्रपोज करे। कभी हुआ है ऐसा कि महाशिवरात्रि वाले दिन जाके प्रपोज कर रहा है लड़की को?
नहीं।
Valentine Day ही क्यों, उसी दिन क्यों जाके प्रपोज कर रहे हैं या उन्हीं दिनों में क्यों प्रपोज कर रहे हैं?
Valentine एक चीज मैं बोलूँगी, एक चीज मैं बोलूँगी। देखिए वैलेंटाइन वीक जब आते आते ना लड़कियाँ थोड़ा, मैं इस चीज़ को भी एग्री करती हूँ कि लड़कों के पीछे भागने लग जाती हैं क्योंकि वो सारे डेज मनाना चाहती हैं। लेकिन मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि अगर लड़कियाँ भी सेंसिटिव होती हैं तो वहीं कहीं लड़के भी सेंसिटिव होते हैं। और मैंने हमेशा ये देखा है कि गलत लड़की होती है उसको लॉयल इंसान मिल जाता है, और जो ख़राब होती हैं वो उसके जो ख़राब होती हैं उनको सिर्फ एक जो अच्छा लॉयल इंसान मिल जाता है, और जो बुरी और जो अच्छी लड़कियाँ होती हैं उनको हमेशा रेड फ्लैग्स मिल जाते हैं। लड़कियों ने एक नाम कोट कर रखा है रेड फ्लैग, जो कि लड़के आपको पता है कैसे होते हैं, लड़के भी कम नहीं होते, वो लोग भी क्या करते हैं अ, वो लोग इन डे जो स्पेशली बताऊँगी, लेकिन जो आपसे प्यार करेंगे ना, वो आपसे हर तरह की बातें करेंगे। आपके काम से लेके, काम से रिलेटेड बातें हो गई, आपकी फैमिली से रिलेटेड बातें हो गई, आपके परिवार से, आपके दोस्तों से रिलेटेड आपकी जो निजी ज़िंदगी अब क्या चल रहा है वो उस बारे में बात करेंगे। लेकिन जो सिर्फ लड़का जो लॉयल नहीं होगा, वो सिर्फ आप पे बात करेगा, वो सिर्फ आपके ही बारे में बात करेगा, वो इर्द गिर्द कभी नहीं सोचेगा इस चीज़ को कि हाँ उसके दिमाग में कोई टेंशन है, वो मेंटली परेशान है किसे नहीं है।
ट्रू लव का रेशियो गिर गया है मैडम, ट्रू लव का रेशियो गिर गया है।
नहीं वो मुझे पता है आपकी तरफ से गिर गया है क्योंकि दिल टूटा है, दिल टूटा नहीं, दिल टूटा है वो समझ आ रहा है, पर मुझे ऐसा लगता है।
हमारी
इसीलिए तो हमने किया नहीं कि दिल टूट गया तो हम तो बचेंगे नहीं, क्योंकि हमारा अकेला ही दिल है।
सबका अकेला ही
हाँ तो एक चीज़ बताइए, चलिए ठीक है, एक चीज़ बताइए, आज सब लोग कुछ इसके पक्ष में हैं या विरोध में भी हैं कुछ लोग?
जी। हाँ।
Valentine Day के कौन कौन पक्ष में, जरा बताना हाथ उठा के, है कोई पक्ष में?
ठीक है, वो अच्छा है, इसमें पक्ष विपक्ष की बात नहीं है, कुछ अच्छा भी है कुछ बुरा भी है इसमें। आपको करना है, आप अगर इंडिया में रहते तो आप शिवरात्रि वाला दिन चुनिए, इससे भी अच्छे
सबसे बढ़िया
कोई है अच्छा बुरा बता सके?
राधा कृष्ण से रिलेटेड
कोई कोई है इसमें अच्छा बुरा बता सके, क्या अच्छा था क्या बुरा है?
मैं बता Valentine's Day में मुझे लगता है जो अच्छी चीज़ है कि आप प्यार का इजहार करते हैं, हिम्मत करते हैं, उस दिन के लिए इंतज़ार करते हैं कि आप उस दिन चाहे थोड़े से ही टाइम के लिए सही पत्नी है या फिर चाहे गर्लफ्रेंड है, आप उसको अटेंशन देते हो, उसको टाइम देते हैं।
उत्सुक हो जाते हैं।
हाँ, अटेंशन देते हैं, इतना आप बताते नहीं है, पहले एक्सप्रेस नहीं करते, इंसान बिजी रहता है, लेकिन इस दिन के लिए सब वेट करते हैं, लड़कियाँ भी अपना एक्सप्रेस करती है, ठीक है, लड़के भी करते हैं, दोनों के लिए सही है। लेकिन इसके लिए अब कॉन्स की बात करूँ तो इसमें यह है कि लड़की जो है, पहले तो पैसा खर्च, यहाँ पे आपको प्यार करना है, आप ऐसे करिए, इसके लिए पैसे खर्च करना ये सब करना की ज़रूरत नहीं है। कुछ लड़कियाँ होती है कि हाँ मुझे दो, मुझे दो, मुझे करो, ये वाली चीज़ नहीं होनी चाहिए। दूसरी चीज़, अगर अगर आप इंडिया में रहते हैं तो आपको इंडिया का कोई दिन चुनना चाहिए, जैसे शिवरात्रि आप उसको मानिए, राधा कृष्ण को मानिए, ये सब के साथ करिए।
ये
वेस्टर्न कल्चर को लेकर क्यों आगे चलना है?
देखिए, मैं इनकी बात से इस बात से सहमत हूँ, क्योंकि हम जिस देश के नागरिक हैं उस देश की चीजों को मानना चाहिए हमें, है ना?
आप वेस्टर्न कल्चर को आगे बढ़ा रहे हैं।
जैसा देश जैसा जैसा भेष, वैसा भेष, ऐसा होना चाहिए।
हाँ बिल्कुल।
अब बात वो है कि जो है ना, ये हमारे देश में पनप कैसे गया, Valentine Day कैसे पनप गया, ये सबसे बड़ा सवाल है।
ये यहाँ से वेस्टर्न कल्चर इन्होंने बताया तो था कि यहाँ से आया था।
बताइए बताइए बताइए, विदेश में ज्यादा पड़ती है।
<laughs> ये 19वीं शताब्दी में इंडिया में आया था, जब भारत के लोग टीवी की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षित हो रहे थे और जब टीवी पे विदेश के खबर आती थी तब वहाँ से ही उन्होंने मिडल क्लास के लोगों ने देखा कि Valentine Day पर चौबीस चौदह तारीख को कि ये चीज़ें होती हैं, उन्होंने फ्लावर्स कार्ड बनाकर बेचने लगे। इससे ये भारत में पनपा है।
अच्छा मैं ये हूँ कि काफ़ी जो लड़कियाँ हैं वो नाराज़ हो जाती है अपने बॉयफ्रेंड से अगर वो वैलेंटाइन वीक ना मनाए तो। मैंने देखा जितने लोग रिलेशनशिप में रहते हैं वो नाराज़ हो जाते हैं, वो लड़कों को बार बार ताने मिलते हैं सामने से, खैर कोई तो किसी को फूल दे रहा है, खैर कोई तो चॉकलेट दे रहा है किसी को, ये वाले ताने मिलते हैं लड़कियों की तरफ से, एवं लड़कों की तरफ से भी मिलते हैं जो लड़के ऐसा चाहते हैं कि लड़कियां उनके लिए करें। तो सही है, मतलब वैलेंटाइन वीक क्या इसी के ऊपर है कि हम सिर्फ गिफ्ट दें एक दूसरे को? इसका जवाब देंगी रेनू जी।
रेनू जी।
आपने क्या कहा कि लड़कियां वेट करती हैं इस चीज़ का कि सिर्फ इन्हीं वीक्स, इन्हीं डेज़ में उनको गिफ्ट्स मिलते हैं, बट एक्चुअली में ऐसा नहीं है। वैसे तो लड़कियों को हमेशा अटेंशन चाहिए होती है, दिन हो रात हो, मंडे हो ट्यूसडे हो, मंथ कोई भी हो, डेज़ कोई भी हो, डजेंट मैटर, लड़कियों को हमेशा अटेंशन चाहिए होती है। बट इस दिन वो हक से बोल सकती हैं कि मुझे अटेंशन चाहिए, वैलेंटाइंस डे है, मुझे अटेंशन चाहिए, मुझे फ्लावर्स चाहिए, मुझे टेडी चाहिए, व्हाटएवर। तो इसका हम ये नहीं कह सकते कि लड़कियां पीछे पड़ती हैं लड़कों के। लड़के और डेज़ में लड़कियों को अटेंशन इतनी ज़्यादा नहीं देते, इन डेज़ में ज़्यादा अटेंशन देते हैं। और बाकी के डेज़ में ये होता है कि सबको अपना अपना काम दिखता है, मैं बहुत बिज़ी हूँ, ऑफिस में ये काम है, वो काम है, घर में बहुत बिज़ी हूँ, काम रहता है, सबको काम रहता है, गर्ल्स को भी रहता है।
इसी बीच ना, इसी बीच एक आपकी जानकारी दे दूं मैं कि एक आगरा से खबर आई है और आगरा में जो हिंदू धर्म को ज़्यादा मानने वाले लोग हैं तो उन्होंने ना इस चीज़ का विरोध किया है कि Valentine Day नहीं बनाना चाहिए और जो हमारे देश में पुलवामा अटैक हुआ था शहीद डे मनाना चाहिए।
बट
तो।
बिल्कुल, मैं एक सेकंड, अब अब हमने काफ़ी सारे लोगों की हमने बातें सुनी है। कुछ लोग कह रहे हैं Valentine Day मनाना चाहिए, कुछ कह रहे हैं कि नहीं मनाना चाहिए। मनाना क्या चाहिए? जो देखो, जिनके जीवन में प्यार है वो मनाएंगे, अब जिनका दिल टूटा है वो नहीं मना सकते इस चीज़ को। मुझे पता है वो कहीं ना कहीं उस चीज़ को, उस चीज़ में डिस्टर्बेंस क्रिएट करेंगे उस चीज़ में, लेकिन अब वो लोग क्या कर सकते हैं? जैसे हमारे जैसे लोग हैं जो कॉरपोरेट लाइफ के थपेड़े खा रहे हैं, वो कुछ नहीं कर सकते हैं। फिलहाल हमने हर किसी से जान लिया उनकी राय कि उनकी राय क्या है। अब लंच पे पंच वाले कार्यक्रम में इतना ही। अब, अब तमाम जानकारियों के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करे बिना ना जाएं। धन्यवाद।